शादी का सीजन है, शॉपिंग भी करनी है और कोरोना का भी डर है ऐसे में आपको गवराने की ज़रुद बिल्कुल भी नहीं है बिग ब्लिस है आपके साथ अभी डाउनलोड करें बिग ब्लिस एप और सिर्फ 10 मिलिट में पाए अपना सारा समाल बिग ब्लिस खुश्यों की अपनी दुकार भारत जिन दो देशों से यानि रूस और यूकरेन से भारी मातरा में सुरज मुखी तेल का आयात करता है उनके युद्रत होने से इसकी आपूर्ती पर गहरे बादल चा गए है जिसका सरवादिक लाथ पाम तेल की उतपादकों को होगा दोनों देशों के बीट छिडी भीशन जंग के कारण वहां से सुरज मुखी तेल की आपूर्ती बादित हो गई है और विशलेशकों के मताबिक जंग खतम होने के बाद भी निकट भविश्य में ये स्थिती तत्काल नहीं सुदरेगी इस जंग का असर दोनों देशों में सुरज मुखी की खेती पर लंबे समय तक रहेगा और उत्पादन कम होने पर अपूर्ती आगे भी खत्रे में रहेगी भारत भारी मात्रा में खादय तेलों का आयात करता है जिन में 60 फीजदी से अधिक हिस्सेदारी पाम तेल की है सुरज मुखी तेल की बजार में कमी होने से पाम तेल की बजार हिस्सेदारी और बढ़ जाएगी भारत 25 लाख टन से अधिक सुरज मुखी तेल का आयात करता है सुरज मुखी तेल की आपूर्ती बादित होने से पाम तेल की कीमतों में काफी तेजी आ गई है यूक्रेन अरूस के बीच जंग ने सुरजमुकी तेल की बड़ी खेब को संकट में डाव दिया है इससे वैश्विक बजार में माँग और आपुर्टी का संतुलन बिगड़ गया है भारत सुरजमुकी तेल का बहुत बड़ा आयातक है सुरजमुकी तेल के आयात के लिए यूरोप और अर्जंटीना पर निर्भर नहीं हुआ जा सकता है क्योंकि यह देश खुद ही सबसे वड़े उपभोकता भी है अब जहां तक अर्जंटीना की बात है वहां के सुरजमुकी तेल की अधिक कीमत, कम उत्पादन और माल डोलाई में अधिक लागत के कारण उससे तेल खरीदने की संभावना कम है भारत की संस्कृती विविध है और यहां का खान-पान भी काफी अलग है तो यहां लोग असानी से उस खादे तेल को खरीदने लगेंगे जो कम कीमत पर उपलब्ध है सोयबीन तेल और पाम तेल पर निर्वरता अब और बढ़ जाएगी सरसो की अच्छी फसल की उमीद से कीमतों में उतना अधिक उच्छाल नहीं आ पाएगा देश में सरसो की फसल की अभी कटाई हो रही है और कुछ ही दिनों में सरसो का तेल भी वजार में आने लगेगा जिस से खादे तेलों की कीमतों में अधिक तेजी का लगाम लगेगा सुरज मुखी तेल की किल्लत और पाम तेल की कीमतों में आई तेजी का असर सोयबीन तेल पर पड़ा है और इसके दाम जंग शुरू होने के बाद से अब तक 10% बढ़ चुके हैं दक्षिन अमेरिकी देशों में सोयबीन के उत्पादन का अनुमान लगातार कम होने से और इंडोनेशिया में पाम तेल का घरेलू आवंटन बढ़ाने से पाम तेल की कीमतों में और अधिक बढ़ोतरी की संभावना है रिपोर्ट्स के मुताबिक इंडोनेशिया की सरकार ने देश में पाम तेल की घरेलू कीमतों में आय तेजी ओचाल को देखते वे उत्पादन के एक हिस्से को घरेलू बजार में बेचना जरूरी कर दिया है इंडोनेशिया पाम तेल का सबसे बड़ा उत्पादक है और उसके बाद दूसरे स्थान पर मिलेशी आता है केंद सरकार ने खाद तेलों की कीमतों पर लगाम लगाने के लिए कई उपाई किये हैं लेकिन उनका कोई असर बजार पर नहीं दिख रहा है विछले साल के मद्धे में भारत की केंद सरकार ने 31 दिसंबर 2021 तक के लिए रिफाइंड बिलीच्ट बियोड्राइस्ट यानि RBD, RBD पाम तेल और RBD पामोलीन के आयात पर लगाया प्रतिबंध हटा दिया था इसके बाद केंद सरकार ने गत साल के अंत में मार्च 2022 तक के लिए रिफाइंड पाम तेल पर आयात शुलक साड़े 17 फीजदी से घटा कर साड़े 12 फीजदी कर दिया था फिर से आगया है कोरोना, घर पर रहने में ही है सब की भलाई अब आपको मेडिकल स्टोर पर लंबी लाइन में नहीं लगना बिग बिस लेकर आएगा, दस मिनट में आपके घर पर दवाई बिग बिस, खुशियों की अपनी दुकान